इस वर्श मौनसुन सीजन में भारी बारिश के कारण प्रदेश भर में सरकारी वरीजी संपतियों को भारी नुपसान हुआ है आपदा किस घड़ी में प्रभावित व्यक्तियों को समय पर रहत पहुँचाई जा सके इसके लिए राजस्व विभाग द्वारा RMS सिस्टम विक्सित किया गया है RMS ऑनलाइन पोर्टल पर जाकर प्रभावित व्यक्ति पटवार घर जाए बिना अपने स्मार्टफोन से ही राहत राशी के लिए आवेदन कर सकता है जिसके जानकारी एक लिक पर सम्मंदित पटवारी वराजस अधिकारी के पास पहुँचाती है पटवारी पीरित व्यक्ति द्वारा पोर्टल पर दी गई जानकारी के आधार पर मौके के जायजा लेकर रिपोर्ट तयार करता है उसी के आधार पर प्रभावित व्यक्ति को अंतरिम राहत के कुल मौावजे की 30 प्रतिशत राशी जारी करती जाती है आपदा में मकान, दुकान, डंगा, सुरक्षा, दीवार को नुकसान, खेत, पहजाने वर दुकान का सामान बरबाद होने सहित किसानों वर पश्वों की मौत पर मुआफ़े के लिए RMS प्रक्रिया ही अपनाई जा रही है हमिरपूर जुले के राजस्व अतिकारी जस्पाल सिंग ने बताया कि आपदा की सिती में एक फोन कॉल भी काफी है लेकिन RMS पोर्टल पर आवेदन करने पर निगरानी करना आसान बेहतर रहता है इसलिए प्रभावित परिवारों को ओनलाइन पोर्टल rms.hp.gov.in पर आवेदन करने की सलह दी जाती है हिमचल प्रदेश सरकार के RMS पोर्टल पर वो विजिट करके अपने नुक्षान की जो सुचना है वो उस पे दे सकता है और वो सीधी सुचना हमारी पटवरी के Log-In है उसमें आ जाती है और सेम डे पटवरी उसको सुचना है अपने तसीदार के मारते है शिर्दार को आउन लाइन माध्यम से जो है भो दे रेता है और वहीं से उसको på यहां राहत राषी जो महभजे की जो रासी है वो मेना सुरु हो जाती है बाकी जो राहत रासी का जो भगाया जो रहता रहा है उस जो है वो रासी जो है उस बेक्ति तक पहुंच जाती है पार तीन महीने एक बाद मैं जो मैनुवल है हमारा उसमें जो प्रावधान है उसकी बात कर रहा हूं लेकिन हमारा जो आरामे सिस्टम अब जो डिवेल्प हुआ है उसके माधियम से हम एक विदिन वन मंथ बची हुई यह विदासी को जो है वो पीरीद वेक्ति वे पहुंचा लेते हैं